नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम Indian contract act के तहत कुछ प्रमुख leading केस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये केस है। अगर आप लॉ स्टूडेंट्स हैं या किसी भी लॉ एग्जाम से संबंधित एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं और कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के तहत आपको इन केसेस के बारे में जनरल चीज़ें पता होनी चाहिए। केस पर्टिकुलर बहुत छोटे हैं लेकिन हम फिर भी यहाँ पर लेके आए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बिना टाइम वेस्ट करें हम मुख्य रूप से इस केसेस की बात करते हैं। लेकिन उसके पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए बात करते हैं हम किन केसेस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो हम यहाँ पर बात करेंगे कार्लिल बनाम कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी 1863, लेस्ली बनाम शील 1914, अयोध्या प्रसाद बनाम चंदनलाल 1937, मोहरी बी बी बनाम धर्मोदास घोष 1903। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये केस है। खानगुल बनाम लाखन सिंह 1928, भगवान दास बनाम मैसेज गिरधारी लाल एंड कंपनी 1966, शेडवेल बनाम शेडवेल 1960, बेल बनाम लीवर्स ब्रदर लिमिटेड 1932, नार्डेनफेल्ट बनाम maximum Nordenfelt guns and ammunition company limited, Hochster बनाम डीला डोअर 1853, सत्यव्रत घोष बनाम मगनी राम बांगुर एंड कंपनी 1954, हेडले बनाम बैक सैंडल 1854, जमाल ए के एस वनामुल्ला दाऊद सन्स एंड कंपनी 1916, फरीद फरीद निशा बनाम मुख्तार अहमद तथा अन्य रघुना रघुनाथ प्रसाद बनाम Sarju Prasad, United Motors finance company बनाम Edison and company limited, Shri Shiv Prasad Singh बनाम महाराज आशीष चंद्र नंदी और भोलानाथ शंकर दास बनाम लक्ष्मी नारायण घेरुमल पारेख बनाम महादेव दास। तो प्रमुख leading केस की हम बात करेंगे जिसमें आज के वीडियो में हम बात करेंगे केवल मुख्य रूप से कार्लिल बनाम कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी 1853 के बारे में। तो यहाँ पर इस केस को समझने से पहले हम दो टर्म्स समझेंगे जो जनरली यूज़ की जाती है। एक होता है वादी और एक होता है प्रतिवादी। तो वादी वो व्यक्ति होता है जो केस करता है या केस लाता है या वाद लाता है, और जिसके खिलाफ लाता है या जो इसका उत्तर देता है वो कहलाता है प्रतिवादी। तो जनरली जो केस लाता है उसे पहले लिखा जाता है और जिसके ऊपर करता है उसको बाद में लिखा जाता है। अब यहाँ पर ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि वादी सही हो या गलत हो या वो केस जीते या हारे, ठीक है, वो डिपेंड करता है न्यायालय की प्रक्रिया के, जो भी डिसीजन होता है, जो भी ट्रायल चलता है उसके बाद पता चलता है कि क्या हुआ। तो Indian contract act से मिला हुआ बहुत चर्चित केस है ये कार्लिल बनाम, तो हम इसके बारे में देखते हैं। तो जनरली सबसे पहले तो ये ग्राउंड क्लियर होना चाहिए कि केस किस पोजीशन से संबंधित है। तो जब हम Indian contract act पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम प्रपोजल और एक्सेप्टेंस को पढ़ते हैं। तो ये प्रस्ताव तथा स्वीकृति से संबंधित है, प्रपोजल और एक्सेप्टेंस के कंसेप्ट से संबंधित है। यहाँ पर वादी जो होती है एक महिला होती है कार्लिल नाम की, और जो प्रतिवादी होता है वो कार्बोलिक होता है। यह जो है प्रतिवादी जो है कार्बोलिक स्मोक बॉल नामक एक दवा कंपनी का निर्माता तथा विक्रेता होता है, ठीक है।
अब वो क्या करता है, यहाँ पर हम केस को समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक दवा कंपनी होती है, हम देख चुके हैं, उसका नाम क्या है, कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी, और ये दवा निर्माता होती है। ये क्या करती है, इसकी प्रोडक्ट की बिक्री बढ़ाने के लिए एक विज्ञापन देती है कि जो कोई भी इस दवा का निर्धारित निर्देशों के अनुसार एक निश्चित अवधि तक प्रयोग करेगा उसे इन्फ्लुएंजा की बीमारी नहीं होगी, ठीक है। उसे क्या नहीं होगा, इन्फ्लुएंजा नहीं होगा। हो सकता है उस समय इन्फ्लुएंजा बहुत चर्चित हो या चल रहा हो, टाइम देख सकते हैं। तो जब वो इस प्रकार से कोई दावा करेगा कि कोई भी दवा का अगर निर्धारित उद्देश्य के अनुसार एक निश्चित समय तक प्रयोग करेगा उसे इन्फ्लुएंजा नहीं होगा, तो सिंपल सी बात है लोगों का विश्वास इसके प्रति बढ़ेगा। और इस विश्वास को जगाने के लिए इन्होंने ये कहा कि यदि ऐसा हो गया तो प्रतिवादी कंपनी उसे, मतलब तो जो कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी है उसे सौ पौंड का इनाम देगी, ठीक है। कितने पौंड का इनाम देगी, सौ पौंड का इनाम देगी। आ, और विदेश का मामला है, ठीक है। हम आप जब कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते हैं तो समझ जाते होंगे कि जनरली हम इसमें मैक्सिमम केस जो होते हैं ब्रिटेन जो प्रीवी काउंसिल है उससे रिलेटेड पढ़ते हैं। तो और इसकी गंभीरता को दिखाने के लिए ये दवा कंपनी क्या करती है, बैंक में एक हज़ार पौंड जमा कर देती है और जिससे लोगों का विश्वास और बढ़ जाता है कि हाँ इनकी दवा एकदम सही है, इसे कुछ नहीं होगा। लेकिन इन्हीं निर्देशों का पालन करते हुए एक महिला होती है जो इसका एकदम निर्देशों के अनुसार अवधि तक पालन करती है, लेकिन उसे इन्फ्लुएंजा बीमारी हो जाती है। तो वो क्या करती है, इसके लिए वादी के, के पास पैसे मांगने आती है, देने से इनकार कर देते हैं। तो वादी क्या करती है, प्रतिवादी के विरुद्ध एक हज़ार सॉरी सौ पौंड का इनाम पाने के लिए वाद लाती है। अब प्रतिवादी का कहना था कि उसने अपना सेल करने के लिए प्रोडक्ट को विक्रय करने के लिए विज्ञापन यूँ ही दे दिया था, वादी से इसका कोई औपचारिक संबंध नहीं था और ना ही किसी प्रकार के कोई कॉन्ट्रैक्ट का गठन हुआ था, क्योंकि हमने तो कहा था हमें तो पता भी नहीं कि कौन हमारी बातों को मानेगा। तो न्यायालय क्या करता है, इसी बात को विचार करता है और वो निर्णय देता है वादी के पक्ष में, ठीक है। मतलब महिला की जीत होती है और सौ पौंड का इनाम पाने की अधिकारिणी होती है, उसे दिया जाता है। एक्चुअल में कोर्ट यहाँ पर क्या नियम प्रतिपादित करता है, तो कोर्ट ये कहता है कि न्यायालय ने अपने निर्णय में नियम दिया कि विज्ञापन के मामले में सामान्य प्रस्ताव दिया जा सकता है, अर्थात एक ऐसा प्रस्ताव दिया जा सकता है जो समस्त विश्व के लिए हो, ठीक है। यहाँ पर यह बात कही। ऐसा प्रस्ताव प्रतिज्ञा में तभी परिणित होता है जब तक कि कोई विशिष्ट व्यक्ति इसे स्वीकार कर लेता है, ठीक है। मतलब उस महिला ने चूंकि ये एक सामान्य जन के लिए पूरे विश्व के लिए प्रस्ताव था तो इसे स्वीकार कर लिया, क्योंकि प्रस्ताव की स्वीकृति की सूचना प्रस्ताव के एक ही हित के लिए होती है, अतः यदि वह चाहता तो इसका अभित्याग कर सकता था, ठीक है। अगर वो महिला चाहती है तो इसका अभित्याग कर सकती थी। प्रस्तुत वाद में चूंकि प्रतिवादी कंपनी ने दवा के प्रयोग के विषय में लिखित निर्देश आदि दिया था और यह माना जाएगा कि उसने स्वीकृति की संसूचना के प्राप्त करने के अपने अधिकार का भी त्याग कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर न्यायाधीश बोयन ने इसको निर्णय दिया था उस समय और ये काफ़ी चर्चित मामला है। तो आप समझ गए होंगे, इसमें बस इतना ही है, ज़्यादा नहीं समझना है, पढ़ना है। तो किसी भी प्रस्ताव की स्वीकृति तभी संविदा में परिणत हो सकती है जबकि पर, जो पक्षकार परस्पर विधिक संबंध उत्पन्न करना चाहते हैं। मापदंड क्या है? यह है कि क्या प्रस्ताव का आश्रय संविदा करने का था। प्रस्तुत वाद के तथ्य से स्पष्ट होता है कि प्रस्ताव विधिक संबंध स्थापित करना चाहता था, ठीक है। उपयुक्त सिद्धांत के आधार पर न्यायालय ने वादी के पक्ष में अपना निर्णय देते हुए कहा कि वह सौ पौंड का क्या करेगी, इनाम पाने की अधिकारिणी है। और जनरली हमें यहाँ पर एक बात और याद रखनी चाहिए कि भारतीय संविदा अधिनियम की धारा आठ में स्पष्ट प्रावधान है कि प्रस्ताव की शर्तों का पालन या परस्पर प्रतिज्ञा को जिस प्रतिफल की पेशकश प्रस्ताव के साथ की गई उसका प्रतिग्रहण वास्तव में प्रस्ताव का प्रतिग्रहण है, ठीक है। तो हम हमारे Indian contract act में धारा आठ को यहाँ पर बहुत इसी से कोरिलेट करके समझ सकते हैं। तो कार्लिल बनाम स्मोक बॉल कंपनी की आज हमने बात करी। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम अगले बात की बात करेंगे। आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गया होगा, बस इतना ही याद रखना, एग्जाम में आता है तो आप अगर समझ गए तो लिख सकते हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट बात लेके आएंगे। तो बताइएगा हमारी कॉन्ट्रैक्ट के, के लिए आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो have a nice day and thanks for watching.